ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 5 दिसंबर 2023 बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे कल्यानकारी बाप अभी तुम्हारा ऐसा कल्यान कर देते हैं जो कभी रोना न पड़े रोना अकल्यान वद्दे अविमान की निशानी है मीठे बच्चे कल्यानकारी बाप अभी तुम्हारा ऐसा कल्यान कर देते हैं जो कभी रोना न पड़े रोना अकल्यान वद्दे अविमान की निशानी है प्रश्ण किस अटल भावी को जानते हुए तुम्हें सदा निश्चिंत रहना है उत्तर तुम जानते हो कि इस पुरानी दुनिया का विनाश अवस्य होना है भल पीस के लिए प्रयास करते रहते हैं लेकिन नर चाहत कुछ और कितना भी कोशिश करें ये भावी टल नहीं सकती नैचुरल कैलिमिटीज आदी भी होनी है तुम्हें नशा है कि हमने इश्वर्य गोद ली है जो साक्षात कार किये हैं वे सब प्रैक्टिकल में होनाई है इसलिए तुम सदा निश्चिंत रहते हो ओम शान्ती विश्व में मनुश्यों की बुद्धी में भक्ती मार्ग का ही गायन है क्योंकि अभी भक्ती मार्ग चल रहा है यहां फिर भक्ती का गायन नहीं है यहां तो बाप का गायन है बाप की महमा करनी होती है जिस बाप से इतना उच वर्सा मिलता है भक्ती में सुख नहीं है भक्ती में रहते हुए भी याद तो स्वर्ग को करते हैं ना मनुष्य मरते हैं तो कहते हैं स्वर्ग वासी हुआ तो खुश होना चाहिए ना जबकि स्वर्ग मैं जन्म लेते तो फिर रोने की तो दरकार नहीं वास्तव मैं ये सच्ची बात तो है नहीं कि स्वर्ग वासी हुआ इसलिए रोते रहते हैं अब इन रोने वालों का कल्यान कैसे हो रोना दुख की निशानी है मनुष्य रोते तो है ना बच्चे जन्मते हैं तो भी रोते हैं क्योंकि दुख होता है दुख नहीं होगा तो जरूर हरसित रहेंगे रोना तब आता है जब कोई न कोई अकल्यान होता है सत्यूग में कभी अकल्यान नहीं होता इसलिए वहां कभी रोते नहीं अकल्यान की बात ही नहीं होती यहां कभी कमाई में घाटा पड़ता है या कभी अन नहीं मिलता तो दुखी होते हैं दुख में रोते हैं, भगवान को याद करते हैं कि आकर सभी का कल्यान करो, अगर सर्व्यापी है तो किसको कहते हैं, कल्यान करो, परमपिता परमात्मा को सर्व्यापी मानना बड़े से बड़ी भूल है, बाप है सबका कल्यान कारी, वह एक ही कल्यान कारी है तो जरूर सबका कल्यान करेंगे तुम बच्चे जानते हो परम्पिता परमात्मा हमेशा कल्यान ही करते हैं अब वे परम्पिता परमात्मा कब आए जो विश्व का कल्यान करे विश्व का कल्यान करने वाला और तो कोई है नहीं बाप को फिर सर्व्यापी कह देते हैं कितनी भारी भूल है अभी बाप अपना परचे देकर कहते हैं मन मना भव इसमें ही कल्यान है साथियुग त्रेता में कोई भी हालत में कल्यान होता नहीं त्रेता में भी जबकी राम राज है तो वहां शेर बकरी इकटे जल पीते हैं हम राम सीता के राज की इतनी इस्तुती नहीं करेंगे क्योंकि दो कला कम हो जाने से कुछ ना कुछ सुक कम मिलता है हम तो पसंद करते हैं स्वर्ग जो बाप स्थापन करते हैं उसमें पूरा वर्सा पाएं तो बहुत अच्छा है उच्छ ते उच्छ बाप से वर्सा ले हम कल्यान करें हर एक को अपना कल्यान करना है स्रीमत पर बाप ने समझाया है एक है आसुरी संप्रदाए दूसरा है दैवी संप्रदाए अभी एक तरफ रावन राज है दूसरे तरफ मैं देवी संप्रदाय स्थापन कर रहा हूँ ऐसे नहीं कि अभी देवी संप्रदाय है आसुरी संप्रदाय को मैं देवी बना रहा हूँ कहेंगे देवी संप्रदाय तो सत्यूग में होता है बाप केते हैं इस आसुरी संप्रदाय को देवी संप्रदाए भविश्य के लिए बनाता हूँ अभी है ब्रहामन संप्रदाए deposited संप्रदाए बन रहा है गुरुनानक ने भी कहा है मनुष इस से देवता परन्फु कौन से मनुष हैं जिनको देवता बनाएंगे वे ड्रामा के आदी मद्यांत को तो जानते नहीं स्रेश्टी के आदी में जो लक्षमी नारायन स्रेश्टाचारी हैं वे भी आदी मद्यांत को नहीं जानते त्रिकाल दर्शी नहीं है आगे जन्म में त्रिकाल दर्शी थे स्वदर्शन चक्रधारी थे तब ये राज़ पद पाया है उन्होंने फिर स्वदर्शन चक्र दे दिया है विष्णू को तो ये भी समझाना है कि स्वदर्शन चक्र धारी ब्रामण हैं तो मनुष्य आस्चा रिखाएंगे वै तो स्रीक्रश्न को भी कह देते विष्णू को भी कह देते ये तो जानते नहीं कि विष्णू के दो रूप लक्ष्मी नारायन है हम भी नहीं जानते थे मनुष्य तो हर बात में कह देते हैं भावी जो होने वाला है उसको कोई टाल नहीं सकते ये तो ड्रामा है तो पहले पहले बाब का परचे दें या ड्रामा का राज समझाएंगे सो भी जब बाबा की याद हो पहले पहले बाब का परचे देना चाहिए बेहद का बाबा शिव बाबा तो मशूर है रूद्र बाबा भी नहीं कहते शिव बाबा नामी गरामी है बाप ने समझाया है कि जहां जहां भक्त हैं उन्हों को जाकर समझाओ अकबार में पढ़ा था, मनुष्य कहते हैं कि हिमाला की इतनी मल्टी मिलियन अब हिमाला की कोई आयू होती है क्या? ये तो सदैव है ही हिमाला कभी गुम होता है क्या? यह भारत भी अनाधी है कब रचा गया उसकी एज नहीं निकाल सकते वैसे हिमालाए के लिए भी नहीं कह सकते कि यह कब से है इस हिमालाए पहाड की आयू गिनी नहीं जाती ऐसे थोड़े ही कहेंगे कि आकाश की वा समुद्र की आयू इतनी है हिमालाई की आयू कहते हैं तो समुद्र की भी बताएं कुछ भी जानते नहीं यहां तो तुमको बाप से वर्सा पाना है यह है ईश्वर्य फैमली तुम जानते हो बाप का बनने से स्वर्ग के मालिक बनते हैं एक राजा जनक की बात नहीं जीवन मुक्ती में अथवा राम राज में तो बहुत होंगे न सबको जीवन मुक्ती मिली होगी तुम सेकंड में मुक्ती जीवन मुक्ती पाने के पुरशार्ती हो बच्चा बने हो मम्मा बाबा कहते हो जीवन मुक्ती तो मिलेगी न समझ सकते हैं प्रजा तो धेर की धेर बनती जाती है दिन प्रती दिन प्रभाव तो निकलना है न ये धर्म की स्थापना करना बड़ी महनत है वे तो उपर से आकर स्थापना करते हैं उनके पिछाडी उपर से आते जाते हैं यहां तो एक-एक को राज भाग्य पाने का लायक बनाना पड़ता है। लायक बनाना बाप का काम है। जो मुक्ती जीवन मुक्ती के लायक थे, सबको माया ने नालायक बना दिया है। पांच तत्व भी नालायक बने हैं, फिर लायक बनाने वाला बाप है। तुम्हारा अभ पहले भी फलाने ने ऐसा ही पुरशार्त किया था कोई आस्चर्यवत भागंती हो जाते हैं फारकती दे देते हैं प्रैक्टिकल देखते रहते हैं ये भी समझते हैं विनाश शामने खड़ा है ड्रामा अनुसार सबको एक्ट में आना है नर चाहत कुछ और होत कुछ और वह चाहते हैं पीस हो परंतु भावी को तुम बच्चे जानते हो तुमने साक्षातकार किया है वह भल कितना भी माथा मारें की विनाश नहो परंतु ये भावी टल नहीं सकती अर्थ को एक नैचुरल के लिमिटीज होंगी वह क्या कर सकते हैं कहेंगे ये तो गौड का काम है तुम्हारे में भी बहुत थोड़े हैं जिनको इतना नशा चड़ता है और याद में रहते हैं सब तो परिपूर नहीं बने हैं तुम जानते हो ये भावी टलने की नहीं है अन नहीं है, मनुष्यों के रहने के लिए जगा नहीं है तीन पैर प्रतिवी के नहीं मिलते तुम्हारा ये है इश्वर्य परिवार, मात, पिता और बच्चे बाप कहते हैं मैं बच्चों के आगे ही प्रत्यक्ष होता हूँ बच्चों को सिखाता हूँ बच्चे भी कहते हैं हम बाप की मत पर चलते हैं बाप भी कहते हैं मैं बच्चों के ही सम्मुख आकर मत देता हूं बच्चे ही समझेंगे नहीं समझते हैं तो छोड़ो लड़ने की कोई बात नहीं हम परचे देते हैं बाप का बाप केते हैं मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे और स्वदर्शन चक्र को याद करो तो चक्रवर्ती राजा बनेंगे मनमनाभव मध्याजीभव का अर्थ भी यह है बाप का परचे दो जिससे क्रियेटर और क्रियेशन का राज तो समझ जाएं मुख्य यह एक ही बात है गीता में मुख्य यह एक ही भूल है बाप केते हैं मुझे कल्यान कारी को ही आकर कल्यान करना है बाकी शास्त्रों से कल्यान हो नहीं सकता पहले तो सिद्ध करना है कि भगवान एक है उनको तुम याद करते हो परंतु जानते नहीं हो बाप को याद करना है तो परचे भी चाहिएी न वे कहां रहते हैं आते हैं वा नहीं बाप वर्षा तो जरूर यहां के लिए देंगे या वहां के लिए देंगे बाप तो सम्मुख चाहिए शिवरात्री भी मनाते हो शिव तो सुप्रीम फादर है सब आत्माओं का वह रचता है नई नौलेज देते हैं स्रश्टी चक्र के आदी मद्य अंत को वह जानते हैं वह है उचे ते उचा टीचर जो मनुष्य को देवता बनाते हैं राजयोग सिखलाते हैं मनुष्य कभी राजयोग सिखला न सके हमको भी उसने सिखलाया तब हम सिखलाते हैं गीता में भी शुरुआत में और अंत में मनमनाभव और मद्याजी भव कहा जाता है जाड और ड्रामा का नौलेज भी बुद्धी में रहता है डीटेल में समझाना पड़ता है रिजल्ट में फिर भी एक बात आती है बाप और वर्से को याद करना है यहां तो एक ही बात है हम विश्व के मालिक बनेंगे विश्व का कल्यान कारी ही विश्व का मालिक बनाते हैं सुवर्क का मालिक बनाएंगे नर्क का थोड़े ही मालिक बनाएंगे दुनिया ये नहीं जानती कि नर्क का रचैता रावण है स्वर्क का रचैता बाप है अब बाप कहते हैं मौत सामने खड़ा है सबकी वानप्रस्त अवस्ता है मैं लेने आया हूँ मुझे याद करो तो विकर्म विनाश होंगे आत्मा मैली से शुद्ध हो जाएगी फिर तुमको स्वर्ग में भेज देंगे ये निश्चय बुद्धी से किसको समझाना है तोते मुआफिक नहीं निश्चय बुद्धी को फिर रोने की वा दे अविमान में आने की बात नहीं रहती दे अविमान बहुत गंदा बना देता है अब तुम देही अविमानी बनो शरीर निर्वा अर्थ कर्म करो वे तो कर्म सन्यासी बन जाते हैं यहां तो तुमको ग्रहस्त व्यवहार में रहना है बच्चों को संभालना है बाप को और चक्र को जानना तो बहुत सहज है बाप को कितने बच्चे हैं फिर उनमें कोई सपूत हैं कोई कपूत हैं नाम बदनाम करते हैं काला मू कर देते हैं बाप कहते हैं काला मू नहीं करो बच्चा बन और फिर काला मू करते हो कुल कलंकित बनते हो इस कामचिता से तुम सावरे बने हो कामचिता पर थोड़े जल मरना है हलका नशा भी नहीं होना चाहिए सन्यासी आदी अपने फालोवर्स को ऐसे थोड़े कहेंगे वे रियलिटी में नहीं है बाप तो सबको सच्ची बातें समझाते हैं बाप केते हैं मुझे याद करो तुमने गैरंटी की है बाबा आपकी मत पर चल हम स्वर्गवासी बनेंगे बाप केते हैं बच्चे फिर विसय गटर में गिरने का खयाल क्यों करते हो तुम बच्चियां जब ऐसी मुर्ली चलाओ तो कहेंगे ऐसा ज्यान तो हमने कभी सुना नहीं मंदिर के हैट्स को पकड़ना चाहिए चित्र ले जाना चाहिए ये त्रमूर्ती जाड दिलवाला के ही चित्र हैं उपर में दैवी जाड खड़ा है बाकी दैवी जाड जो पास्ट हो गया है वह दिखाते हैं ऐसी सर्विस कोई करके दिखाए तब बाबा महिमा करे इसने तो कमाल की है जैसे बाबा रमेश की महिमा करते हैं प्रदर्शनी विहंग मार्ग की सर्विस का नमूना अच्छा निकाला है यहाँ भी प्रदर्शनी करेंगे चित्र तो बहुत अच्छे है अब देखो देहली में जो रिलीजस कॉन्फरेंस होती है वे भी कहते हैं वननेस हो उसका तो अर्थ ही नहीं बाब एक है बाकी हैं भाई बहन बाब से वर्षा मिलने की बात है आपस में मिल चीर खंड कैसे होंगे यह बातें समझने की हैं प्रदर्शनी की व्रदी लिए युक्ती रचनी है जो सर्विस का सबूत नहीं दिखाते उनको तो लजजा आनी चाहिए अगर दस नए आए और आठ दस मर गए तो इस से फाइदा क्या हुआ अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रोहानी बाब की रोहानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्य सार पहला शरीर निर्वा अर्थ आना है दूसरा स्रीमत पर अपना और दूसरों का कल्यान करना है सपूत बन बाब का नाम बाला करना है वरदान व्यर्थ संकल्पों को समर्थ में परिवर्तित कर सहज योगी बनने वाली समर्थ आत्मा भव व्यर्थ संकल्पों को को समर्थ में परिवर्थित कर सहज योगी बनने वाली समर्थ आत्मा भव। कई बच्चे सोचते हैं कि मेरा पाट तो इतना दिखाई नहीं देता योग तो लगता नहीं अशरीरी होते नहीं यह हैं व्यर्थ संकल्प। इन संकल्पों को परिवर्थित कर समर्थ संकल्प करो कि याद तो मेरा स्वधर्म है मैं ही कल्प कल्प कर सहज योगी हूँ मैं योगी नहीं बनूँगा तो कौन बनेगा कभी ऐसे नहीं सोचो कि क्या करूं मेरा शरीर तो चल नहीं सकता यह पुराना शरीर तो बेकार है नही वाह वाह के संकल्प करो कमाल गाओ इस अंतिम शरीर की तो समर्थी आ जाएगी स्लोगन शुब भावनाओं की शक्ति दूसरों की व्यर्थ भावनाओं को भी परिवर्तन कर सकती है अच्छा ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती